तो अब देख बिना break.
Download Tak app.
R B I ने एसबीआई के एनपीए और प्रोविजनिंग के आंकड़ों में अंतर पाया है। एसबीआई ने मंगलवार को ये जानकारी दी। इसके मुताबिक एसबीआई ने इकतीस मार्च को खत्म वित्त वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस में ग्रॉस एनपीए एक लाख बहत्तर हजार सात सौ पचास करोड़ रुपए बताया था, लेकिन आरबीआई ने एक लाख चौरासी हजार सात सौ बयासी करोड़ रुपए होने का आकलन किया है, यानी ग्यारह हजार नौ सौ बत्तीस करोड़ रुपए का फर्क आया है। नेट एनपीए की रिपोर्टिंग में भी ग्यारह हजार नौ सौ बत्तीस करोड़ रुपए का अंतर मिला। इस हिसाब से एनपीए की प्रोविजनिंग करने के बाद बैंक को छह हजार नौ सौ अड़सठ करोड़ रुपए का घाटा हो रहा था, लेकिन एसबीआई ने आठ सौ बासठ करोड़ रुपए का मुनाफा घोषित किया था। एसबीआई ने पैंसठ हजार आठ सौ पचानवे करोड़ रुपए का नेट एनपीए बताया था, जो आरबीआई के मुताबिक सतहत्तर हजार आठ सौ सत्ताईस करोड़ रुपए था। एनपीए की प्रोविजनिंग के आंकड़ों में बारह हजार छत्तीस करोड़ रुपए का फर्क आया है। एसबीआई ने यह रकम एक लाख छह हजार आठ सौ छप्पन करोड़ रुपए बताई थी। आरबीआई ने एक लाख अट्ठारह हजार आठ सौ बानवे करोड़ रुपए का आकलन किया है। शेयर बाजार में लिस्टेड बैंकों को आरबीआई की फाइनल रिस्क असेसमेंट रिपोर्ट मिलने के चौबीस घंटे में एनपीए और प्रोविजनिंग के आंकड़ों में फर्क की जानकारी सार्वजनिक करनी होती है। एसबीआई का शेयर बुधवार को बीएसई एक प्रतिशत नीचे आ गया। मंगलवार को एक दशमलव शून्य चार प्रतिशत गिरावट के साथ तीन सौ तेरह दशमलव चार पांच रुपए पर बंद हुआ। एनएसई पर एक दशमलव एक एक प्रतिशत नीचे तीन सौ तेरह दशमलव दो शून्य रुपए पर क्लोजिंग हुई थी। अब देखना यह होगा कि एसबीआई अपने इन आंकड़ों को कैसे साबित करती है।